देखा है, यहाँ पे हमारा ये ऑब्जर्वेशन दे रखा है पॉइंट, पढ़ लो आप लोग क्वेश्चन। ये हमारा ऑब्जर्वेशन पॉइंट O2 है, this is observation point O1 है, ये हमारा C पॉइंट है, this point is B, this point is A, और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ है, ये वाला एंगल आपका 60 डिग्री है, this is 60 degree and this is 45 degree, this is 45 degree. और आपसे बोला गया है क्या, in the given figure angle of depression from the observing position O1 and O2, this is O1, this is O2। ये आपको इसके एंगल ऑफ डिप्रेशन बताने हैं, ये पोजीशन जो है, ये जो पोजीशन है इससे आपको एंगल ऑफ डिप्रेशन बताना है। देखो बताओ जरा कमेंट सेक्शन में कितना होगा, कमेंट सेक्शन में बता दो कितना होगा। अब लैग हो गया है, ये क्या हो रहा है, ये हो क्या रहा है, लैग क्यों हो गया भाई, ये क्या हो रहा है आज? अभी ठीक है आवाज, नो लैग, कोई लैग नहीं है यार, ठीक है, कोई लैग नहीं है। लग रहा है स्पैमर कुछ ज्यादा आ गए हैं क्या, ठीक है <laughs> चलो आंसर आ चुका है। देखो याद रखना, एंगल ऑफ डिप्रेशन जो होता है, एंगल ऑफ डिप्रेशन जो होता है वो आपका हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी पड़ती है आपको। तो देखो अगर ये एंगल पूरा 45 है, दिस एंगल इज 45, तो यार सीधी सी बात है ऑल्टरनेट इंटीरियर से ये एंगल तो 45 आएगा, यानी O2 का जो डिप्रेशन एंगल है वो 45 डिग्री होगा। हमें पता है ये पूरा 90 होता है, ये 60 है, तो ये कितना आएगा 30 डिग्री, क्योंकि हमें हॉरिजॉन्टल से देखना होता है। तो हॉरिजॉन्टल से यानी O1 का कितना आएगा, O1 का आएगा 30 डिग्री। क्या आपको समझ में आ गया, 30 डिग्री एंड 45 डिग्री, ठीक है। आई होप आपको ये चीज समझ में आ गई हो, 45 डिग्री एंड 30 डिग्री, क्लियर है सबको, मजे में? ओके नेक्स्ट देखो।